Hindustan, India, आखिर ये देश महान क्यों है? Why? Why is India great? Because India has the world's second largest population, 1.3 billion, but poverty is a significant issue of this country. यह हमारा system, political issues, nepotism, woman empowerment, lack of education, demonetization. Right? No. नहीं, यहाँ toothpaste में नमक हो ना हो. लेकिन हर एक भारती के खून में तेश का नमक जरूर होता है. कपड़े और कार तो बात की बाते हैं, यहाँ सोच ब्रेंडेड होती है. नल में पानी भले थोड़ा लेट आए, लेकिन चान्द में पानी सबसे पहले हमारे चंद्रायन 1 satellite नहीं detect किया था. And ISRO successfully launched 104 satellites. लेकिन होता है, जुनून होता है, पागलपन होता है. खेलो के वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तो यहाँ है ही, और इन खेलो के मेजर और भगवान भी यहीं है. साथ ही, कबड़ी, स्नूकर, शतरंज, लूडो और सापसीडी जैसे खेलो का जन्म भी भारत में हुआ है. भारत को अगर पर्व और त्योहारों का देश कहा जाए तो गलत नहीं होगा. क्योंकि जितने फेस्टिवल यहां मनाए जाते हैं, शायद ही किसी और देश में मनाए जाते हैं. अनेक्ता में एक्ता की जलक दिखाते हैं तेवहार देश की संस्कृति की महानता को उजागर करते हैं. और इंडिया वालों की बातों में जो बात है, उसे आप बातों बातों में समझने की कोशिश करना और अगर कोई बात समझ में ना आए, then that's your fault. क्योंकि भाशाओं के मामले में भारत विश्व का सबसे समरिद्ध शाली देश है, यहां 22 official languages के साथ 1600 सबी जाधा भाशाय बोली जाती है, और तो और इंडिया वर्ड का दूसरा सबसे जाधा इंगलिश बोलने वाला देश है, कुछ भाशाय बड़ी तीखी है, तो कुछ पड़ी मीठी, वैसे मीठी से याद आया कि शुगर वास फस्ट कंज्यूंड इन इंडिया, और 2013 के बाद से इंडिया वर्ड का सबसे बड़ा मिल्क प्रेडियूसर बन चुका है, यह तो थी शक्कर और दूद की बाद, और इन दोनों के बाद, the most important, P for birth और D for death के बीच मे यहाँ सीफ और चाय होता है, और वल्ड में सबसे ज़ादा वेजिटेरियन्स भी इंडिया में हैं, इंडियन कुजीन्स और यहाँ के मसालों की वाइड वेराइटी ने दुनिया को चटपटे पन का जाइका दिया है, क्योंकि यहाँ पर परगर एक डिश है, लेकिन इंडिया में सबसे पहले अचार बुध्याना ने केलकुलेट किया था, वो भी 6th century में, और वल्ड की पहली यूनिवरसिटी तक्षिला, 700 BC में इंडिया में थी, जिसमें 10,500 से ज़ादा लोग, 60 से भी ज़ादा सब्जेक्स पढ़ते थे, नंबर सिस्टम, एलजेब्रा, इस दुनिया में सबसे पहले भारत ने इजाद किया, आयुर्वेद वल्ड का oldest school of medicine है, भासकरा चारे ने सबसे पहले ये गड़ना की थी, कि प्रत्वी सूर की एक परिक्रमा करने में कितना समय लगाती है, शुश्रुता को father of surgery कहा जाता है, जिनोंने आज से 2600 साल पहले अ इस figure को 28 second में calculate करके world के human calculator की उपाधी हासिल की है, और ये किस्ता नहीं कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है, सोनी की चिडिया कहा जाने वाला हमारा देश, 17th century में world की सबसे richest country हुआ करता था, 1896 से पहले इंडिया पूरे world में diamond का एक लौता source था, दुनिया के कुछ बड़े उद्योग पती भी भारती है, and India is the fastest growing economy in the world, जीना यहां, मरना यहां, इसके सिवा जाना कहा, यहां सिनेमा सिर्फ entertainment नहीं है, lifestyle है, क्योंकि इस planet में, Bollywood में सबसे जाधा film बनाई जाती है, और world के second richest actor भी Indian है, नाम तो सुना ही होगा, India has largest number of news channel in the world, एक आम भारती, Netflix की एक पूरी series on an average तीन दिन में देख लेता है, जो की Netflix के आकडों के अनुसार सबसे तेज है, and India has fastest growing telecom market in the world, इंडिया से सस्ता 4G network दुनिया की किसी और country के पास है ही नहीं, विश्व का सबसे बड़ा लोगतंद, और दुनिया का तीसरा सबस इस्टे मनाया जाता है, हमारे missile man Dr. A.P.J. अब्दुलकलाम जी के सम्मान में, Indian Railway World का सबसे बड़ा employer है, जिसने 1.3 मिलियन से भी जादा लोगों को employment दिया है, भारता चांद तक पहुँच गया, लेकिन कुछ भारतियों को 140 तक पहुचाना मुश्किल हो रहा है, लेकिन य India has world's largest youth population, construction, civil engineering, architecture, martial art, योग, ये सब हमारी सभ्यता की देन है, जीरो से लेकर USB को बनाने वाला भी एक भारती ही था, toilet flush की technique और shampoo से लेकर, carbon pigment से बनी pen की ink, sea shell से बनी shirt की button, ये सब कुछ उस देश की देन है, जहां आहार में तो कमी हो सकती है, लेकिन संसकारों में कमी नहीं हो जहां तीन लाग से जादा मस्जिते हैं, जो किसी भी दूसरी Muslim countries तो क्या, पूरी दुनिया में सबसे जादा है, जहां एक चाय बेचने वाला इंसान, अपनी महनत, अपनी सोच, अपनी काबिलियत से, देश की सबसे बड़ी शक्ती बन सकता है, जहां देश को देश नहीं, मा, भारत माता समझा जाता है, ऐसे अखंड भारत का नागरिक होने पर हमें गर्व होना चाहिए, और यही वो चीज है, जो भारत को एक महान देश बनाती है, और अगर आपका दिल भी इन बातों से जोरों से धड़कने लगा है, तो इसे अपने साथियों से जरूर शेयर क वन दे मातरम